आज मेरे साथ चलिए एक परफिली सेर पर यह है मेरे बालकनी का वियू जहां पर मैंने स्नोमेन बनाया हुआ है और यह विंडो से आप देख सकते हैं कितना सारा स्नो किरा है प्रव धग गया है रोड यह मैं घर से निकल रही हूं और स्नो कितना सारा स्नो कि सुबह किसी ने साफ किया था उसके बाद फिर से भर गया है यह रोड पे भी पुरा भरा हुआ है जो बाहर दिख रहे हैं यह ड़स्पिन है पूरा रस्ता भर गया है स्नों से प्रढ़ धका हुआ है कुछ दिखाई ने दे रहा है यह सामने जो देख रहे हैं आप यह है एक ट्री गार्डेन है वह भी भर गया है यहां जो दिख रहा है यह ट्री गार्डेन हमें इसा ग्रीन रहता है अब प्रवाइट हो किया है स्नों से और यह फुट पाथ ट्लीन किया हुआ इसलिए बीच का साफ है वरना वो भी स्नों से ढखा था सुबहर जब मैं आई थी कार साइड में पार्किंग पे है और वह भी प्रस्नों से भर गया है अच्छा भी लग रहा है और बहुत ही ठंड लग रही है मजा भी आ रहा है और ठंड भी लग रही है अभी तेमपरेचर 2 डिक्दी चल्सियस है अँप मैं करे पना करा लग रहा है यह साइड में दिख रहा है स्नो साफ करके रस्ते से हटा के रखा हुआ है यह हमारा घर है यह नीचे पार्किंग है कि बहुत ही सुन्दर लग रहा है यहां पर कि मैंने यहां पर फूट रहा है फिर मैं आगे चल रही हूं इतना सुन्दर लग रहा है यहां पर एक रोज है जब स्नो जादा हो जाता है तो उसके ऊपर नमक डालता है उसको पिगलाने के लिए झालता है झालता है झालता है झालता है तो पर यहां पर किसी ने स्नोमेन भी बनाया है यह एक लॉन है जो कि पूरा धग गया है स्नो से पता भी नहीं चल रहा है कि यह लॉन है बच्चे खेल रहे हैं स्नो से मैंने यहां पर फोटो क्लिक किया चलते हैं आके दूब भी है और स्नू भी गिर रही है जूब भी है और स्नू जूब भी है जूब भी है जूब भी है मैंने इगलू बनाया है आज की वीडियो में बस इतना ही बाई